दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप फेसबुक पेज को हमेशा यानी कि परमानेंट डिलीट हमेशा हमेशा के लिए कैसे करेंगे। बिल्कुल दो मिनट के अंदर आपको बताऊंगा। अगर आप कोई फेसबुक पेज है, अगर आप उसको हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हैं, परमानेंट डिलीट करना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पे डिलीट करूंगा, मैं यहाँ पे पेज को अपने डिलीट करके आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो वीडियो में आप बने रहेगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, हमें सपोर्ट करें। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा के यहाँ पे ऑल प्रेस कर लीजिएगा ऐसी ही नई नई ट्रिक के लिए। और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ग्रुप में, अगर कोई अगर डिलीट करना चाहता है तो इस तरीके से कर लेगा। और कमेंट में आपको लिखना है फेसबुक पेज। ठीक, इतना काम करने के बाद दोस्तों ये रिक्वेस्ट आपसे था। अब दोस्तों आपको करना क्या है, अब आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में फेसबुक को ओपन करना। अब जैसे मैंने यहाँ पे फेसबुक को ओपन कर लिया, ठीक है, इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए ये थ्री लाइन है, इस तरीके से प्रोफाइल वाला आइकन, आपको इस पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों दो पेज बने हुए हैं, ठीक है, एक ट्रेवल ब्लॉग से, एक stand up india से। ठीक है, तो मान लीजिए मुझे ये वाला पेज को जो है यहाँ पे डिलीट करना है, तो मैं इस पेज पे क्लिक कर दूंगा। अब देखिए ये पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले करना क्या है, आपको यहाँ पे जो ये जो आइकन है इस पर क्लिक करेंगे एरो वाले पे। ठीक है, अब जिस भी पेज को डिलीट करना चाहते हैं उस पेज को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए, तो ये स्विचिंग हो जाएगा, प्रोफाइल स्विच होके ये आपका ये पेज वाला जो प्रोफाइल यहाँ पे इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अब इसको डिलीट करना है तो आपको इस पर थ्री लाइन पर क्लिक करना है। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी में चले जाना है। सेटिंग एंड प्राइवेसी में जाने के बाद फिर से यहाँ सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए आपका पेज ट्रेवलर यहाँ पे देखिए ओपन हो रहा है, यानी कि पेज जो है सेटिंग यानी कि फॉर ट्रेवलर के लिए। ठीक है, तो अब आपको इसके लिए करना क्या है, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एसेस एक्सेस एंड कंट्रोल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कर देंगे तो इस तरीके से आएगा डीएक्टिवेट एंड डिलेशन, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद अगर आप कुछ टाइम के लिए डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो डीएक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आप डिलीट पेज यानी कि परमानेंट अगर डिलीट करना चाहते हैं तो मैं यहाँ परमानेंट डिलीट करना चाहता हूँ तो मैं इसको टिक कर दूंगा, यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर दूंगा। अब यहाँ पे देखिए रीजन पूछ रहा है किस रीजन की वजह से आप करना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे कोई भी रीजन नहीं देना चाहता हूँ, मैं डायरेक्ट कंटिन्यू कर देता हूँ। ठीक है, कंटिन्यू करने के बाद फिर आपको नीचे जाना है, यहाँ पे फिर से कंटिन्यू करना है। ये बता रहा है कि सारा इन्फॉर्मेशन जो भी आप डालें सब डिलीट हो जाएगा अगर आप डिलीट करेंगे तो। ठीक है, पेज से संबंधित। तो यहाँ पे देखिए पासवर्ड मांगेगा फाइनल, तो यहाँ पासवर्ड डाल लेता हूँ। अब यहाँ पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कंफर्म करने के लिए फिर से बोलेगा, फिर से आपको कंटिन्यू कर देना। अब फाइनली यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। यहाँ देखिए you can reactive within thirty day, अगर चाहे तो आप इतने दिन तक उसको रिएक्टिव कर, भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर डिलीट पेज पे क्लिक कर देते हैं। अब उसके बाद फाइनली ये हमारा पेज यहाँ से डिलीट हो जाएगा। यहाँ देखिए दोस्तों ये डिलीट हो चुका है। अब यहाँ पर मैं अगर जाता हूँ थ्री लाइन पर अगर मैं क्लिक करता हूँ और अपने पेजेस पे जाता हूँ तो यहाँ पे देखिए वो जो पेज था वो डिलीट हो गया, सिर्फ एक पेज यहाँ पे और बचा है, तो मैं इसको नहीं डिलीट करने वाला हूँ। ठीक है, यहाँ देखिए मेरा पेज एक और है, इसको मैं डिलीट नहीं करना है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पेज को आसानी से डिलीट कर सकते हैं। मैंने इसलिए पेज ही बनाया था ताकि डिलीट करके आपको दिखा दूँ। उम्मीद करूँगा वीडियो पसंद आई है तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। धन्यवाद।